हनुमान भगवान श्री राम के महान भक्त थे भगवान श्री राम के बाद यदि किसी का नाम स्मरण किया जाता है तो वो है हिंदुईज्म के सबसे ताकतवर और सबसे लोग के प्रिय हनुमान जी इनकी बहादुरी और शौरी की कहानी तो हर किसी ने सुनी होगी इनके किस्से हमने रामायन और महाभारत में भी सुने है हनुमान जी के बिना रामायन पूरी नहीं हो सकती रामायन काल में जन्मे हनुमान सेकडों सालों बाद महाभारत काल में भी जिन्दा थे इनके अस्तित्व को हम ट्रेता यूग से जानते हैं कहा जाता है कि महाभारत की लड़ाई से पहले हनुमान जी पांडवों से मिलने आये थे पौरानिक कथाओं के अनुसार हनुमान जी को अमर्ता का वर्दान प्राप्त था धार्मिक ग्रंथों की बात करें तो हमें उनमें हिंदु धर्म के भगवानों के वापस स्वर्ग में जाने का वर्णन मिलता है लेकिन शेश रहते हैं हनुमान जी जिनके मरने या वापस स्वर्ग में जाने की बात किसी भी ग्रंथ में देखने को नहीं मिलती इस बात को दोहराने की जरूरत नहीं है कि भगवान हनुमान अमर थे कुछ महान लोगों ने उनके दर्शन करने की बात भी कही है जिसमें रिशी माधवाचारिय, तुलसी दास, स्वामी राम दास और राघवेंद्र स्वामी जैसे महापुरुष शामिल है हनुमान जी को मानने वाले लोग कहते हैं कि हनुमान जी हर उस जगह पर मौजूद है जहां उनके भक्त उन्हें बुलाते हैं, उन्हें याद करते हैं और हनुमान जी हर उस जगह आ जाते हैं जहां उन्हें सच्छे दिल से पुकारा जाता है वहीं दुनिया भर में कई ऐसी जगहें हैं जहां ऐसे पैरों के निशान बने हुए हैं जिन्हें देख कर पता चलता है कि कोई ऐसा जीव मौजूद है जो आकार में बेहद विशाल है दुनिया भर के कई अलग अलग देशों में इस तरह के विशालकाय पैरों के निशान काफी संख्या में पाए गए है और वैग्यानिकों का ये दावा है कि ये निशान किसी ऐसे जीव के हैं जिसका शरीर काफी विशाल रहा होगा अमेरिका में कई लोगों ने काफी बार एक विशालकाई जीव को घूंते देखने की बात कही है ऐसा माना जाता है कि अमेरिका की माया सभ्यता भी एक मंकी नामक भगवान की पूझा करती थी इसके अलावा चीन की दंत कथा में भी एक मंकी केंग का जिक्र मिलता है जो बहुत हद तक हमारे हनुमान जी से मिलते जुलते हैं और ये सारे सबूत यही इशारा करते हैं कि हमारे हनुमान जी आज भी हमारी धर्ती पर हमारे बीच मौझूद है इस बात का प्रमान हमें श्री लंका में रह रहे एक आदिवासी कभीले से मिलता है। का बोध कराया और उन्हें ये वचन दिया कि वे हर 41 साल बाद उनके कभीले के साथ रहने आएंगे और उनकी पीधी को आत्म ग्यान देंगे। किसी और के हाथ लग गया और वो इसका गलत इस्तिमाल करने लगा। तब क्या। तब हनुमान जी ने उनसे कहा कि ये मंत्र सिर्फ उस इंसान के लिए काम करेगा। जिसको अपनी आत्मा का मुझसे जुड़े रहने का एहसास होगा। और जहां ये मंत्र पढ़ा जाएगा, वहां से 980 किलोमीटर तक ऐसा कोई भी इंसान नहीं होना चाहिए, जो मुझ में सच्चा विश्वास ना रखता हो। खेर, मज़ेदार बात ये है कि ये जंगली आदिवासी समुदाय आज भी मौजूद है और श्री लंका के जंगलों में बहरी समाज से एकदम दूर है, इनका रहन सहन और पहनावा और भाशा भी प्रचलित भाशा से अभीलाई या आदिवासी समुध को मातंग लोगों का समाच कहा जाता है। इस समुदाय पर लोगों का ध्यान तब गया जब सेतु नामक एक आध्यात्मिक संगठन ने इस आदिवासी समुदाय की कुछ अजीब गतिविदियों को नोटिस किया। इस संगठन ने उनको औ इसल ये अजीब गतिविदिया एक पूजा का हिस्सा थी जो हर 41 साल में हनुमान जी के आने पर की जाती थी। और ये लोग इस अजीब एक्टिविटी को इसलिए करते थे क्योंकि हनुमान जी उस समय उनके साथ थे। सिर्फ कभीले वाले उनको देख सकते थे। सेतु अन इतनी एक पुस्तिका हनुपुस्तिका में नोट किया है। हनुपुस्तिका के अनुसार हनुमान जी 27 मई 2014 में कभीले वालों को आत्मग्यान देकर वहां से चले गए और इसके बाद अब वे 41 साल बाद याने की 2005 में आएंगे। ये पुस्तिका अब सेतु एशिया नाम के एक धार्मिक संगठन के पास है। और वो लोग इस पुस्तिक को पिदुरु परवत की तलहटी में स्थित अपने आश्रम में समझ कर इसका आधुनिक भाशाओं में अनुवाद करने में जुटे हुए हैं। ताकि हनुमान जी के चिरन जीवी होने के रहस्य को जाना जा सक लेकिन इन आधिवासियों की भाशा पेचिदा और हनुमान जी की लीलाएं उस से भी पेचिदा होने के कारण इस पुस्तिका को समझने में काफी समय लग रहा है। दोस्तों आज के एपिसोड में बस इतना ही। वीडियो पसंद लाया हो तो लाइक करें, शेयर करें और कम आपकी दोस्त नेहा आगर कर, फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड में, अब दीजे इजाज़त, नमस्कार!